अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे gujarati patra की रेसिपी जो खाने में बहुत मज़ेदार और एकदम क्रंची और क्रिस्पी होता है। तो चलते हैं शुरू करते हैं बनाने के लिए। एकदम लाजवाब रेसिपी है। तो हमने यहाँ पे ले लिए है अरबी के पत्ते, तो अच्छे अच्छे तरीके से हमने धो लिए हैं। तो हमने यहाँ पे पत्ती ले लिए है। पत्ते का अब नस निकाल लेते हैं, जो पीछे के भाग में जो पत्तियाँ में नस होती है तो वो निकाल लेते हैं फटाफट से। ये नस अगर रहेंगे तो अच्छे से रोल नहीं बनते, इसलिए ये निकालना ज़रूरी होता है। तो सभी पत्तों में से इसी तरह हम निकाल लेते हैं। तो इसी तरह सभी पत्तों में से हम नस निकाल लेते हैं फटाफट से। अगर छोटी पत्ती हो तो उसमें इतना ज़्यादा नस नहीं होता, नहीं निकालेंगे तो भी चलेगा, बट मोटे में जो बड़े पत्ते होते हैं उसमें में से निकालना होता है। तो सभी पत्तों की हमने निकाल लिए है नस। यहाँ पे बेसन ले लिए एक कप, उसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च जीरे का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट, एक से दो नींबू डालेंगे खट्टा करने के लिए, ताकि वो जो पत्ती होती है वो पत्ती थोड़ा मुंह में खाते समय काटता है तो नहीं खुजली होगी, इसके लिए नींबू डालना ज़रूरी है, इसलिए हमने नींबू डाल दिए, दो नींबू। थोड़ा पानी डालकर अच्छे से इसे हम बैटर बना लेते हैं। थोड़ा गाढ़ा बनाना है, बहुत पतला नहीं, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो अच्छे से अब हम इसे हाथ से मिक्स कर लेते हैं। इसे जितना अच्छा फेंटेंगे तो उतना अच्छा रहता है। तो अच्छे तरीके से अब इसे हम हाथ से पहले फेंट लेते हैं। तो अच्छे तरीके से हमने फेंट लिए है। अब चलते हैं फटाफट से पत्तों में हम लगा लेते हैं। तो पत्तों में इस तरह हम फटाफट से लगा लेते हैं सभी पत्तों में, जितना अच्छे से लगा लेते हैं। तो अच्छे से हमने लगा दिया। अब इसके अंदर हम दूसरे पत्ता बिठाएंगे, तो किस तरह बिठाना है वो भी मैं आपको अभी बता दे रही हूँ। तो अच्छे तरीके से हमने लगा दिए हैं। तब इसे ऊंधा हम बिछाएंगे। एक पत्ते का मुंह दिल जिस तरह आप देख सकते हैं, एक उल्टा एक सीधा बिछाना होता है, बट सभी पत्तियों को उल्टे ही बिछाना रहता है। पर इसका जो डिज़ाइन है एक उल्टा, आप देख सकते हो किस तरह हम पत्ती को बिछा रहे। तो इसी तरह सभी पत्ती को बिछाना होता है, एक सीधे मुंह में बिछाना, एक उल्टे मुंह में बिछाना रहता है। तो फटाफट से हमने लगा दिया। अब इसे फोल्ड कर देते हैं। अब देख सकते हो इस तरह छोटी पत्ती हमारी बहुत बड़ी भी नहीं है तो अच्छे से फोल्ड हो जा रहा है। इस तरह फोल्ड कर देना और फटाफट से इस तरह हमें सभी पत्तियों को अच्छे से फोल्ड कर देते हैं ताकि आसानी से, और इसे रस्सी से बांधने की ज़रूरत नहीं। आप देख सकते हो कितने अच्छे से फोल्ड हो गया है। तो चलते हैं फटाफट से इसी तरह तैयार कर लेते हैं। तो हम गैस के तरफ चलते हैं। गैस के ऊपर हमने तपेले में पानी रख दिया, इसके ऊपर हम एक स्टैंड रख देते हैं, इसके ऊपर हम एक जालीदार बर्तन रख देते हैं, उसमें तेल हमने हल्का सा लगा दिया और ढक्कन से कवर कर देते हैं पंद्रह से दस मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, हम ढक्कन खोल देते हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारे अरबी के पत्ते पक चुके हैं। तब इसे हम चलते हैं कट कर लेते हैं।
तो अच्छे से फटाफट से थोड़ा पतला पतला कटिंग करना है, ज़्यादा मोटा कटिंग करेंगे तो अच्छा नहीं बनेगा। तो इसे आप फ्राई करके भी इस तरह खा सकते हो, इस तरह बनाकर आप सब्जी में भी डाल सकते हो। आप मैंने थोड़ी पतले पतले से बारीक बारीक कटिंग करें, आप देख सकते हो। चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस के ऊपर हम पैन रख दिए, इसमें हम थोड़े तेल ज़्यादा क्वांटिटी में डाल रहे, एक चम्मच राई डालेंगे, एक चम्मच हम सफ़ेद तिल डालेंगे। राई को थोड़ा पहले चटकने देना, उसके बाद डालना है। अच्छे तरीके से हम इस तरह मिक्स कर देते हैं और इसी के ऊपर हम पातरे डाल देते हैं सभी और अच्छे तरीके से फ्राई कर लेते हैं। इसमें थोड़ी आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हो, मैं डालना भूल गई बट कोई बात नहीं, आप डाल सकते हो। थोड़ा सा शक्कर भी डाल सकते हो, हमने शक्कर नहीं डाले क्योंकि मीठा हमारे घर पे पसंद नहीं करते, इसके लिए मैं मीठा नहीं बनाई हूँ। आप मीठा बना सकते हो, गुजराती लोग हमेशा मीठा बनाते हैं, उसमें थोड़ा सा शक्कर डाल देते हैं, बट मैं शक्कर नहीं डाली। तो अच्छे तरीके से फ्राई हो सक हो चुका है, आप देख सकते हो। सभी पातरे को हम निकाल लेते हैं। इतना लाजवाब बना है, एकदम खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। तो चलते सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कितना लाजवाब और एकदम स्वादिष्ट बनकर तैयार हो गया। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सिंपल सी और आसान सी रेसिपी बहुत से बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।